अज हम बनाएंगे गुड़ पापड़ी जिसे गुजराती में सुखड़ी भी बोलते हैं इसे घर पे बनाना बहुत ही आसान है अगर आप इसे बनाते समय इसका प्रॉपर मेजरमेंट और इसका आटा रोस्ट करने में अगर पर्फेक्ट ध्यान रखोगी तो आपकी गुड पापड़ी हमेशा एक जैसी ही बनेगी तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक और शेर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले गुड़ पापड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए थ्रिफोर्थ कप घी मै में उसका मिजरमेंट लेना है ठीफोर्थ कप गूढ मैंने लिया है गुड के चोटे टुकडे कर ले या फिर उसे चाकु से कट कर ले और एक कप मैंने गेहू का आटा लिया है जो हम जनरल ही रोटी बनाने के लिए ये यूज करते हैं वही आठा मैंने लिया है अब हम एक नॉन्स्टिक की कड़ाई लेके उसे गरम करने के लिए रख देंगे, अब उसमें घी एड़ कर देंगे, गी इस तरह से मैल्ट हो जाए, तब इसमें आटा एड़ कर देंगे, और गैस की फ्लेम स्लो टू मिडियम रखके हम इस आटे को रोस्ट कर लेंगे, हमें इस आटे को रोस्ट करते समय गैस की फ्लेम स्लो टू मिडियम ही रखनी है, और इसे कॉंस्टन्ट हिलाते हुए हमें रोस्ट कर लेना है, क्योंकि गुड़ पापड़ी का पूरा टेस्ट इस आटे के रोस्ट होने पर भी डिपेंड करता है, जब ये रोस्ट हो जाएगा, तो आपको इसकी स्मेल भी आएगी और इसका कलर भी थुड़ा चेंज लगेगा, ये इस तरह से थुड़ा डार्क हो जाए, तब हम गैस की फ्लेम स्लो करके इसमें गुड़ एड़ कर देंगे, अब हम बाकी की पूरी प्रोसेस स्लो फ्लेम पे ही करेंगे, अब इस गुड़ का एक भी टुकड़ा ना रहे, उस तरह से हमें इसे मिक्स कर लेना है, ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, उसके बाद हम इसे एक ग्रिस की हुई थाली में स्प्रेड कर देंगे, मैंने थाली को पहले से ही ग्रिस करके रखा है, तो अब हम इसमें स्प्रेड कर देंगे, पहले इसे इस तरह से सही तरह से कर ले और उसके बाद एक बाउल के पीछे गी लगा के उसे इस तरह से इवनली स्प्रेड कर दे, ताकि उसका उपर का लेएर एकड़म सही हो जाएगा, जब ये थोड़ा वॉम हो तब उसके उपर आप इस तरह से निशान लगा दे, आप जिस भी साइस के टुकड़े करना चाहते हो उस साइस के निशान आप लगा दे, जब ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी तब हम इसे सौव करेंगे, अब हमारी गुड़ पापड़ी सर्विंग के लिए रैड़ी है, ये टेस्ट में बहुत ही अच्छी बनती है और ये खाने में बहुत ही सौफ्ट है, आप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा,